हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत शागत है तो ये देखिए आज मैंने कितना सुन्दर सा ये और नाजर मना है इसमें मैंने काफी सारे सामान को रख दिया है और ये देखिए ये देखने में कितना सुन्दर लग रहा है इसे मैंने वेश्ट पड़े तो इसे मैंने waste material से बनाया है, zero cost में, तो इसमें मैंने hanger को भी लगा के रखा है, जिससे कि आप इसे hang कर सकते हैं, किसी भी कील पर, तो यह देखिए, यह देखने में कितना सुन्दल लग रहा है, और इसे हमने waste पड़े हुए, आटे के बोरे से बनाया है, तो चलिए इसे बन बनाना सुरू करते हैं, तो आज हम इस तरह के waste पड़े हुए, आटे के बोरे में से, आटे का बोरा हो, यह चावल का हो, किसी का भी आप यह बोरा ले सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर आटे का बोरा लिया है, यह प्लास्टिक का बोरा है, इसका जो नीचे का हिस्सा है, इसे बड़ीपर बनाइजर जिसे आप किसी यूज कर सकते हैं इसे वर बच्चों के लिए क्यूंच कर सकते तो अब मैंने इसके नीचे के पाट को कट कर दिया है तो अब हम इससे एक लम्मा सा पीस बना लेंगे इसको कट कर लेंगे इस तरीके से अब हमें जितना भी बड़ा है अपना इसमें से बोरा ले लेंगे तो इसकी में चोड़ाई रखूंगी आठ इंच के करीब तो आठ इंच पर मैं यहां पर माक कर देंगे तो यहां पर आठ पर मैंने इस पर माक कर लिया है तो अब हम इसकी लम्माई देखेंगे कि हमें कितना रखना है तो मैं इसमें 3 फॉकर्स बनाओंगी तो मैं यहां पर इसे ले रही हूं 19 इंच का क्योंकि थोड़ा सा यह फोल करने में और सिलाई करने में जाएगा तो मैं करने से 19 इंच का ले लिया है यहां से और यहां पर भी मैं इसमें आठ फर माग कर लेती हूं जिससे कि यह काटने में आसानी होगी तो इसे मैं कट कर लेती हूं तो अब हम इसमें पॉकेट्स बनाएंगे तो पॉकेट्स के लिए भी मैं कपड़ा कट कर लेती हूं यानि कि जो बोरा है उसमें से तो इसका जो हमने वेस था वो कट कर लिया है तो यह मैंने इसके लिए पॉकेट्स कट कर लिया है तो इसकी जो चोड़ाई है वो हम आठ रखेंगे तो जो इसकी उचाई है वो मैंने लिया है साथ एंच आठ वाई साथ का यह मैंने कट कर लिया है वोरे को तो अब हम इसी तरह से तीन पॉकेट्स कट कर लेंगे तो मैंने यहाँ पर यह तीन पॉकेट कर लिए है तो एक पॉकेट को रखेंगे तो पहले हम इसमें थोड़ी से डिजाइन बना लेते हैं तो मैंने यहाँ पर एक पॉकेट को लिया है अब हम कोई भी बेस्ट पड़ा हुआ कपड़ा लेंगे अपना तो अब हम एक पॉकेट लेंगे और इस पर हम थोड़ी से डिजाइन बनाएंगे तो मैंने यहाँ पर यह ब्लू कलर लिया है और इसमें से मैंने चौक और फीस कट कर लिया है तो आप अपने साब से थोड़ा चोटा या बड़ा कट कर सकते हैं तो अब हम कोई लेस्ट कि इस तरी कैसे रह्फ कर से लेंगे जिससे देखनी में काफि सुन्दर लगे तो इसके चार और हम रगा लेते हैं और यहाँ पर हमारा है कि यहार्ड्वावाला नहीं जो हम ने भीए लगा पर किनारी लगा देंगे तो इसे हम इस तरीके से फोल करते हूं किनारी लगा देंगे इसे यह रिवन का कपड़ा है तो यह देखिए इसके 4 तरफ मैंने एक किनारी लगा लिया है बीर हमारा कितना सुंदाल लग रहा है तो अब हम यह अपनी रिबन लेंगे और उससे हम इस तरीके से फोल करते हुए इसकी किनारी लगा लेंगे आप चाहें तो इस तरीके से चोड़ी भी इसे रख सकते हैं और आप चाहें तो इससे पतला भी कर सकते हैं तो मैं यहाँ फर दोनों साइड में एक जैस इसकी किनारी को सिल कर तयार कर लोगी, तो इससे भी मैं सिल लेती हूँ, इस पर सीधी सिलाई लगा लोगी, तो यह देखिए, इसकी भी मैंने किनारी लगा ली है, और यह देखने में कितने सुन्दर लग रही है, जिस तरीके से मैंने इतना इस साड में फोल किया है, उतना ह मैंने इस साड में भी से फोल्ड कर लिया है और ये हमारा फैब्रिक कितना सुन्दर लग रहा है तो इसी तरह से हम इसकी जो दो पॉकेट्स और है उनको भी हम इसी तरह से बना के त्यार कर रहेंगे तो इसे भी मैं बना लेती हूँ तो ये देखिए मैंने आपर तीनों पॉकेट्स को सिल लिया है इस तरीके से लेस लगाते हुए तो मैंने आपर एक डिफरेंट लेस लगा लिया है क्योंकि ये वाली लेस मेरी कम पड़ गए थी और आप इसी तरह से तीनों पर अलग अलग हैं जिससे देखने में काफी सुन्दल लगेगा अब हम इसका जो हमने प्लास्टिक के बोरे को लम्मा कट किया था उसे लेंगे और इन हम पॉकेट्स को तीनों को इस पर सेट कर लेंगे इस तरीके से रखकर जिससे की हमें इसका अंदाजा हो जाए तो इस तरीके से रखलिया है मैंने तीनों पॉकेट्स को तो अब हम ए दो पॉकेट्स को उठा लेंगे और जो हमारी फर्श्ट वाली ऊपर वाली पॉकेट है उसे लेंगे और यहां पर एक सीधी स्लाइल लगा लेंगे इससे क्या होगा कि हम जब इस पॉकेट को होगे तो यह थोड़ा सा इसके प्रश्राह जाएगी स्लाई जो दिखेगी नहीं और यह हमारी पॉकेट स्में जोइंट हो जाएगी तो मैं यहां पर इसमें लगा लेती हूँ पहले तो मैंने एक pos it was me see फोलाई बाए पॉलाज़ लोगा यह व्य हम यह सिल हिस्टाय लगा लेंगे पॉलेक्ड को लेंगे जीस्से कि यह तीनों पांकor इसमें सील जाएंगी तो यहoren है यह पॉकेट में जहब तो इंगों हम तीनों को सिल लेते हैं इन दौनों पोकेट्स को भी मैं सिल लेती हूं जिससे की हमारी तीनों पोकेट्स लग जाएंगे इसमें तो इन तीनों पोकेट्स को मैंने इसमें सिल लिया है यह देखिए इस तरीके से तो अब हम किनारी लगाएंगे तो मैंने यहां पर रिविन क मैं नीचे लगाऊंगी जिससे की इसमें लगके त्यार हो जाएगी तो इसके नाप से मैं कट कर लेती हूं तो इसे मैं लगा लेती हूं तो यहां पर मैंने रिवन को सिल दिया है तो अब हम इसकी केनारी लगाएंगे तो यहां से हम दिया से किनारी लगाएंगे तो इसकी किनारी हम यहां तक लगाएंगे क्योंकि मैं इसे थोड़ा सा फोल्ड करूंगी इसे हैंगिंग करूंगी तो उसके लिए मैं इसे फोल्ड करूंगी तो दो इंची मैं यहां पर छोड़ दूगी जिससे कि मैं इसे हैंग कर सकूं तो इसी तरह से मैं इसकी चोड़ी-चोड़ी किनारी लगा लेती हूं जिससे कि नाप से मैं एक और पीस कट कर लेती हूं इस तरीके से लेकर मैं यहां तक इस पर किनारी लगा के त्यार कर लेती हूं इस तरीके से रखते हुए मैं इसकी किनारी सिल कर त्यार कर लेती हूं तो इसे मैं सिल लेती हूं दोनों साइट से इसकी किनारियों को लगा के त्यार क करने के लिए यहां पर हैंगल लगाएंगे आप चाहें तो इस तरीके से आप यहां से इनको फोल्ड करते हुए इस तरीके से फोल्ड करते हुए और यहां पर एक बैंगल भी लगा सकते हैं इसे इस तरीके से फोल्ड करके और आप चाहें तो इस तरह का कोई भी हैंगल लेक इसे हैंगर में इसतरीके से सिल कर भी इसे हैंकर सकते हैं जो छोटे बच्न के कपड़े आते हैं उनमें छोटे-छोटे से हैंगर होते हैं वह इसे मन और फिक्स रहेटें इसे उम्हेंगर सबस्टेлекиं देग olmaz और इसी के ऊपर मैं इस तरीके से यह पट्टी लगा दूँगी जिससे देखने में काफी सुन्दर लगेगा आप चाहे तो इसे ऐसे ही रख सकते हैं और आप चाहे तो इसकी इस तरीके से आप किनारी लगाते हुए आप इसे सिल सकते हैं आपका जो मन हो आप उस तरीके से आप इसे कर सकते हैं कि दूह्स कर देखिए यह देखने में कितना सुन्दर लग रहा है नज फ। मैं ह। इसी कीनाप का थोड़ा सारों करें तिलियों खाहनector को शिंगा नजदाए क्लें नाप कि तुम होड़ा सारों कि एक की घंग्र मेंने इसे सील लिया है और यह दिया है कि यह हमारा वोगनाजर बनके त्यार हौगया है और देखने में केतना ही सन्दर लग रहा है यह काफी बड़ा है और इसमें काफी लंबी-डंबी यह पौकिट्स इसमें आप कुछ भी सामार रख के कर सकते हैं तो आपने देखा होगा वेश्ट पड़े हुए मटेरियल से हमने कितना ही सुन्दल सा ये और नाजर बना के त्यार कर लिया है और ये देखने में काफी सुन्दल लग रहा है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो फ्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब वसेयर करें फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई